ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं हूं वीसी और आप देख रहे हैं Born to Invest YouTube channel. इस वीडियो में हम swing trading के बारे में बात करेंगे। छह ऐसे stock है जो आगे आने वाले दिनों में आपको swing trading अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं। तो देखते हैं कौन से वो छह stock है, क्या इसमें आपकी रणनीति रहेगी, कहाँ आप बाय करोगे, कहाँ आप सेल करोगे। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो अब हम आ चुके हैं चार्ट के ऊपर। तो जो हमारा पहला stock है वो है एल एन टी। अभी एल एन टी को मैं क्यों लेके जा रहा हूँ, तो एल एन टी में आप देख रहे हो तो एल एन टी में एक ट्रायंगल बना हुआ दिख रहा है आपको। अगर ये ट्रायंगल का ऊपर या नीचे किसी भी एक साइड प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाता है तब आप इसमें बाई एंड सेलिंग कर सकते हो, लेकिन उस साइड प्रॉपर ब्रेकआउट होना चाहिए। तो जो हमारा पहला stock था वो एल एन टी था। अभी हम दूसरे stock की ओर जाते हैं। जो दूसरा stock है वो है हमारा कोलगेट। अभी इसको मैंने क्यों लिया, तो आप देख रहे हो इसमें आपको एक डबल टॉप जैसा बनता हुआ दिख रहा है। तो हो सकता है आगे आने वाले दिनों में इसमें आपको एक डाउन साइड देखने को मिले, तो आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में बनाए रखें। अगर आपको एक अच्छी सी डाउन साइड देखने को मिलती है तो आप अपने हिसाब से ट्रेडिंग कर सकते हो सेलिंग के लिए। तो कोलगेट हमारा सेलिंग के लिए था, क्यों? क्योंकि इसमें डबल टॉप बना हुआ है। इसके बाद का जो हमारा stock है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा stock है वो है पीडीलाइट। अभी पीडीलाइट देखो, एक आपको अप ट्रेंड मिला, बाद में क्या है कि एक फ्लैग जैसा मतलब एक छोटा सा ट्रायंगल बना दिया है। तो अगर इसमें आपको अपसाइड ब्रेकआउट देखने को मिलता है प्रॉपर, तब आप इसमें बाइंग साइड के लिए जा सकते हो, लेकिन वो ब्रेकआउट प्रॉपर मिलना चाहिए। अगर डाउन साइड भी प्रॉपर ब्रेकआउट मिल गया तो आप इसमें सेलिंग कर सकते हो, लेकिन जो मेन व्यू हमारा रहेगा वो अपसाइड के लिए रहेगा। अगर इसमें प्रॉपर अपसाइड ब्रेकआउट मिलता है तब आप इसमें बाइंग साइड अपॉर्चुनिटी देख सकते हो। तो इसके बाद का जो हमारा stock है वो कौन सा है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा stock है वो है बीपीसीएल। अभी बीपीसीएल देखो कितने टाइम से एक चैनल के बीच में फंसा हुआ है और आप देख रहे हो कि चैनल के अंदर भी एक राइजिंग चैनल बना दिया है। तो अगर बीपीसीएल ये राइजिंग चैनल को नीचे की साइड ब्रेकआउट करता है तो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है जो सपोर्ट के लिए जानी जाती है वहां तक अपने टारगेट रख सकते हैं। अगर ये ऊपर की साइड प्रॉपर ब्रेकआउट देता है तो आप ऊपर के साइड जा सकते हो, मतलब बाइंग साइड जा सकते हो। लेकिन जो हमारा मेन व्यू रहेगा वो डाउन साइड रहेगा कि ये राइजिंग चैनल को ये ब्रेकआउट करके ये नीचे की साइड इधर आता हुआ दिखे। तो बीपीसीएल में भी आप अपने हिसाब से ट्रेड बना सकते हो। इसमें क्या है कि एक मेन चैनल है, उसके अंदर एक राइजिंग चैनल बनी हुई है। अगर राइजिंग चैनल का डाउन साइड ब्रेकआउट हो जाता है तब आप इसमें सेलिंग के लिए जा सकते हो। अगर क्या है जो मेन चैनल है हॉरिजॉन्टल चैनल, अगर इसका प्रॉपर तरीके से अपसाइड ब्रेकआउट होता है तब आप बाइंग के लिए जा सकते हो। लेकिन जो हमारा मेन व्यू रहेगा वो क्या है कि जो राइजिंग चैनल है वो डाउन साइड ब्रेकआउट कर सकती है। अभी इसके बाद का जो हमारा stock है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा stock है वो है एसबीआई।
अभी एसबीआई मैंने क्यों लिया, तो इसमें भी आप देख रहे हो कि एक हॉरिजॉन्टल चैनल के अंदर ये स्टॉक ऊपर नीचे हो रहा है। अगर ये आगे आने वाले दिनों में ये ऊपर की लाइन ब्रेक करके ऊपर चला जाता है प्रॉपर तरीके से, तब आप इसमें अपना बाइंग व्यू रख सकते हो। अगर ये नीचे की लाइन को ब्रेक करके नीचे चला जाता है तब आप अपना सेलिंग व्यू रख सकते हो। क्यों? क्योंकि ये चैनल के बीच में फंसा हुआ है, मतलब कंसोलिडेट करा, तो जब भी वो कंसोलिडेट से बाहर निकलेगा तब आपको एक अच्छा सा व्यू देखने को मिलेगा। कोई भी साइड, अगर ये ऊपर की साइड ब्रेक करता है तो अप साइड, या डाउन साइड ब्रेक करता है तो डाउन साइड। तो इसको भी आप अपनी वॉच लिस्ट में बना के रख सकते हो। अगर इसमें कोई भी अप साइड या डाउन साइड ब्रेकआउट हुआ तब आप इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हो। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो कौन सा है वो देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा आखिरी स्टॉक है वो है बायोकॉन। अभी बायोकॉन मैंने क्यों लिया, तो बायोकॉन में आप देख रहे हो कि एक ट्रायंगल बना हुआ है जिसको हम असेंडिंग ट्रायंगल कहते हैं। अगर ये ट्रायंगल का डाउन साइड ब्रेकआउट हो जाता है प्रॉपर तरीके से तब आप डाउन साइड के लिए जा सकते हो। मेन फोकस हमारा क्या है कि डाउन साइड रहेगा, क्योंकि मार्केट के हालात ऐसे, सो डाउन साइड के लिए मैं इसमें जाऊंगा अगर प्रॉपर ब्रेकआउट मिल गया। लेकिन अगर इसमें अच्छा सा अपसाइड भी ब्रेकआउट मिल गया तब भी आप अपसाइड भी जा सकते हो। क्यों? क्योंकि ये असेंडिंग ट्रायंगल बना हुआ है। तो इसीलिए आप क्या है कि कोई देखो मार्केट की सिचुएशन कैसी है, ये कौन सा अच्छे से ब्रेकआउट देता है। अगर अपसाइड अच्छे से ब्रेकआउट दिया तो अपसाइड के लिए जा सकते हो, डाउन साइड ब्रेकआउट अच्छे से दिया तो डाउन साइड के लिए जा सकते हो। तो एक प्लान के साथ अपना ट्रेडिंग प्लान बनाइए। अगर ऐसा कुछ होता है तब आप इसमें बाइंग या सेलिंग कर सकते हो। तो ये थे हमारे छह स्टॉक जो आगे आने वाले दिनों में आपको एक अच्छा सा प्रॉफिट दे सकता है। लेकिन उससे पहले आप अपनी एनालिसिस कीजिए, उसके बाद ही कोई ट्रेड लीजिए। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा गुड बाय, जय हिंद।